शोध परक लेख। अठारह प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव। डॉक्टर परशुराम शुक्ल। लेखक परिचय। डॉक्टर परशुराम शुक्ल जी का जन्म 6 जून 1947 को उत्तर प्रदेश के कानपुर में हुआ। आप बाल साहित्य लेखन में जितने सिद्धहस्त हैं, उतने ही पशु जगत का विश्लेषण करने में भी सिद्धहस्त माने जाते हैं। आपके बाल साहित्य में बालकों के मनोविज्ञान और कार्य व्यवहार का बड़ी सूक्ष्मता से अंकन हुआ है। तो भारतीय वन्य जीवों का अनुसंधान परक अध्ययन और लेखन आपके लेखों और पुस्तकों द्वारा प्रकट होता है। आपकी अनेक कृतियों का अंग्रेजी, उर्दू, पंजाबी, सिंधी आदि भाषाओं में अनुवाद हुआ है। विषय के अनुसार भाषा का प्रयोग आपकी भाषा की विशेषता है। आपको राष्ट्रीय स्तर के अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। प्रमुख कृतियाँ जासूस परमचंद के कारनामे, बाल धारावाहिक, नन्हा जासूस बाल कहानी संग्रह, सुनहरी परी और राजकुमार बाल उपन्यास, नंदनवन, आओ बच्चों गाओ बच्चों, मंगल ग्रह जाएँगे, बाल कविता संग्रह आदि। लेख। लेख लिखने की परंपरा हमारे यहाँ बहुत पहले से चली आ रही है। लेख में वस्तुनिष्ठता, ज्ञानपरकता, शोधपरकता जैसे तत्वों का समावेशकता रहता है। लेख समाज विज्ञान, राजनीति, इतिहास जैसे विषयों पर ज्ञानवर्धन करने के साथ साथ जानकारी का नवीनीकरण भी करते हैं। लेख में उदाहरणों का समावेश लेख को रोचकता प्रदान करता है। पाठ परिचय। प्रस्तुत पाठ में प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव जैसे विषय पर प्रकाश डाला गया है। जुगनू को छोड़कर ऐसे असंख्य जीव हैं जो प्रकाश उत्पन्न करते हैं।
इस तथ्य से शायद हम परिचित ना हो, परंतु लेखक की शोधपरक दृष्टि इस समय को विश्लेषित करती है और हम इस वैज्ञानिक सत्य से अवगत होकर विस्मित हो जाते हैं। लेखक कहना चाहते हैं कि हमें विज्ञान की आँखों से अपने आस-पास की दुनिया को देखने की आवश्यकता है। संसार में व्याप व्याप्त असंख्य अज्ञात तत्वों की जानकारी हमें प्राप्त होती है। मानव सहित विशेष के अधिकांश जीवों के जीवन में प्रकाश का बहुत महत्व है। विश्व में ऐसे बहुत से जीव पाए जाते हैं जिनके आँखें नहीं होती। इनके लिए प्रकाश का कोई महत्व नहीं होता। मोती बनाने वाला समुद्री घोंघा मुक्ता शक्ति पर्ल ऑयस्टर का सर्वोत्तम उदाहरण है। इसी प्रकार विश्व में ऐसे बहुत से जीव पाए जाते हैं जो अपना रास्ता मालूम करने के लिए तथा इसी प्रकार के अन्य कार्य करने के लिए अपनी दृष्टि का उपयोग करते हैं। इसी प्रकार विश्व में ऐसे बहुत से जीव पाए जाते हैं जो अपना रास्ता मालूम करने के लिए तथा इसी प्रकार के अन्य कार्य करने के लिए अपनी दृष्टि का उपयोग करते हैं। प्रकाश के अभाव में अपने कार्य करना बहुत कठिन हो जाता है। इस समस्या को दूर करने के लिए मानव टॉर्च, बल्ब एवं इसी प्रकार की अन्य कृत्रिम वस्तुओं का आविष्कार करता है। पशु पक्षी इस प्रकार के कृत्रिम आविष्कार नहीं कर सकते। अतः प्रकृति ने उन्हें विभिन्न प्रकार की सुविधाएँ प्रदान की हैं। उदाहरण के लिए उल्लू की आँखें बड़ी होती हैं, जिससे वह रात के अंधेरे में सरलता से देख सकता है। रात में शिकार करने वाले जीवों, बाघ, सिंह, तेंदुआ आदि की आँखों की संरचना इस प्रकार की होती है कि वे रात के अंधेरे में अपने शिकार की खोज कर कर सकते हैं। अर्थात पूर्ण अंधकार की स्थिति में विश्व का कोई भी जीव कुछ भी नहीं देख सकता।
विश्व में ऐसे भी अनेक जीव पाए जाते हैं जिन्होंने अपने शरीर पर प्रकाश उत्पन्न करने वाले अंग विकसित कर लिए हैं तथा अपनी आवश्यकता अनुसार इन अंगों से प्रकाश उत्पन्न करते हैं। इस प्रकाश के जीवों को प्रकाश उत्पन्न करने वाले बायोल्यूमिनेसेंट जीव कहते हैं। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव अपने प्रकाश का उपयोग ठीक उसी प्रकार करते हैं जिस प्रकार मानव टॉर्च, बल्ब आदि का उपयोग करता है। किंतु मानव और प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीवों के प्रकाश में बहुत अंतर होता है। मानव द्वारा तैयार किए गए प्रकाश उत्पन्न करने वाले बल्ब जैसे उपकरणों में तंतु फिलामेंट को इतना गर्म करते हैं कि वह प्रकाश उत्पन्न करने लगता है। इस प्रकाश के उपकरणों में प्रकाश के साथ ही ऊष्मा हीट भी उत्पन्न होती है। अतः इसे गर्म प्रकाश हॉट लाइट कहा जा सकता है। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव जीवाणुओं द्वारा अथवा अपने शरीर से उत्पन्न रसायनों की पारस्परिक पारस्परिक क्रिया द्वारा प्रकाश उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार प्रकाश उत्पन्न करने में ऊष्मा उत्पन्न नहीं होती। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीवों के प्रकाश उत्पन्न करने की प्रक्रिया को लुमिनिसेंस कहते हैं। इस प्रक्रिया द्वारा प्रकाश उत्पन्न करने में प्रकाश तो उत्पन्न होता है, किंतु इसमें ऊष्मा नहीं होती। अतः इसे शीतल प्रकाश अथवा ठंडा प्रकाश कहा जाता है। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव विश्व में सभी स्थानों पर पाए जाते हैं। इस प्रकार के जीवों में जन सामान्य जुगनू फायरफ्लाई से परिचित हैं। जुगनू कीट वर्ग का जीव है और पूरे वर्ष प्रकाश उत्पन्न करता है। विश्व में कवक फंगस की कुछ ऐसी जातियां पाई जाती हैं जो रात में प्रकाश उत्पन्न करती है। इन्हें कवक की चमकने वाली जातियां ग्लोइंग स्पीशीज ऑफ फंगस कहते हैं। कवक की प्रकाश उत्पन्न करने वाली जातियों जातियों द्वारा उत्पन्न किए गए प्रकाश को फॉक्सफायर कहते हैं। इसी प्रकार मशरूम की कुछ जातियां रात में प्रकाश उत्पन्न करती हैं। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव थल की अपेक्षा सागरों और महासागरों में अधिक है। ये मुख्य रूप से 220 मीटर से लेकर 1100 मीटर की गहराई वाले भागों में अधिक पाए जाते हैं। इस भाग में जेलीफिश, स्क्विड, क्रिल, विभिन्न जातियों के झींगे आदि रहते हैं तथा प्रकाश उत्पन्न करते हैं। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव प्रायः नदियों, झीलों, तालाबों आदि ताजा पानी के स्रोतों में नहीं पाए जाते। ये समुद्र के खारे पानी में अधिक मिलते हैं, क्योंकि समुद्र में अधिक गहराई पर हल्का अथवा घना अंधेरा रहता है। यह अंधेरा गहराई के साथ बढ़ता जाता है। इसके विपरीत नदियों, तालाबों, झीलों आदि में पानी के तल तक सूर्य की किरणें पहुंच जाती हैं, अतः वहां प्रकाश रहता है। प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव दो प्रकार से प्रकाश उत्पन्न करते हैं, जीवाणुओं द्वारा और रासायनिक पदार्थों की पारस्परिक क्रिया द्वारा। जीवाणुओं द्वारा प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीवों के शरीर पर ऐसे जीवाणु रहते हैं जो प्रकाश उत्पन्न करते हैं। इन्हीं जीवाणुओं की सहायता से ये प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीव बने हैं। वास्तव में ये जीव प्रकाश उत्पन्न नहीं करते हैं, बल्कि इनके शरीर पर रहने वाले जीवाणु प्रकाश उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार के जीव प्रकाश उत्पन्न करने वाले जीवाणुओं के साथ सहजीवी संबंध सिम्बायोटिक रिलेशनशिप स्थापित कर लेते हैं तथा जीवाणुओं के प्रकाश पर अपनी इच्छा एवं आवश्यकता के अनुसार उपयोग करते हैं।